हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज वीडियो में बात करने वाले हैं आपका vdo reexam के रिगार्डिंग। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे बच्चों का सवाल आ रहा है, सर वीडियो का री एग्जाम कब होगा, तो उसी के बारे में इस वीडियो में आपका बात करने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों मैं बता दूँगा आपको कि आपको पता होगा जो वीडियो का आपका एग्जाम हुआ था वो दोस्तों आपका हुआ था 22 और 23 दिसंबर को 2018 में। ये एग्जाम आपका दो दिन हुआ था, यानी कि 4 शिफ्ट में आप टोटल मिला के आपका पेपर हुआ था, जिसमें आपके साढ़े चौदह लाख बच्चों ने लगभग फॉर्म भरा था, जिसमें से मात्र साढ़े नौ लाख बच्चों ने आपका एग्जाम दिया था। तो यानी दोस्तों बात करें विज्ञापन की, तो विज्ञापन आपका मई 2018 में आया था, यानी कह सकते हो अब तक आपके चार महीने, चार साल पाँच महीने के आसपास हो चुके हैं, लेकिन अभी तक आपका री एग्जाम नहीं हुआ है। अब देखिए री एग्जाम क्यों होने वाला है, क्योंकि आपको याद हो जब बाईस तेईस दिसंबर को इसका पेपर हुआ था तो बहुत सारे बच्चों ने बोला था कि इस पेपर में धांधली हुई है, इसकी जांच कराई जाए, दोबारा आपका एग्जाम कराया जाए। लेकिन सरकार और आयोग के कान पर जू नहीं रखी थी उस समय। लेकिन फिर क्या हुआ था, सर रिजल्ट जारी कर दिया गया था। एक मंत्री थे बीजेपी के ही, उन्होंने दो रोल नंबर शेयर किए थे और बोला था कि इन जो बच्चे हैं इनका रोल नंबर बाद में, इनकी जो आंसर की है बाद में भरी गई है, उससे पहले आपका इनके कम नंबर आ रहे थे। अब देखिए जाँच इसमें की गई थी तो जाँच में यही पाया गया कि इनके जो आपका रोल नंबर है वो बाद में आपका, यानी जो उनकी ओएमआर सीट थी बाद में भरी गई। अब देखिए हो सकता है कुछ भी इसमें हो सकता है, हो सकता है जिस मंत्री ने बोला था उस मंत्री ने पैसे दिए हों, पैसे लिए हों उनसे नकल कराने के, ठीक है, और उसने उसमें क्या हुआ होगा बाद में पैसे से मना कर दिया लोगों ने तो उनको फंसा दिया, लेकिन धांधली तो हुई थी। फिर आपकी एसआईटी जाँच कराई गई तो उसमें पाया गया कि लगभग साढ़े तेरह सौ जो ओएमआर सीट थी उनके साथ आपकी छेड़छाड़ की गई थी उन्नीस सौ तिरपन में से। ये आपका एसआईटी जाँच में पता चला था। और उसमें एक चीज़ आपको के लिए बता दूँ कि जो भी आपका पेपर लीक होता है, धांधली होती है, बिना सरकार के जो नेता नेता और या आयोग के अधिकारियों के बिना कोई पेपर आपका लीक नहीं होता है। इन दोनों में किसी न किसी का उसमें साथ जरूर होता है, ये चीज़ आपको अच्छे से पता होगी, ठीक है। फिर क्या हुआ था, जो बच्चे ईमानदारी से चयन हुआ था इन बच्चों का, वो आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट गए थे सिंगल बेंच में, तो वहाँ पर वो बच्चे आपका केस हार गए। देखिए इनका जाना भी सही जायज़ था अपनी जगह पर, ठीक है। फिर गए ये आपका डबल बेंच में, तो वहाँ भी लोग केस हार गए। अब देखिए यहाँ पर सवाल इन बच्चों की मांग ये थी कि जिन बच्चों ने धांधली की उनको बाहर निकाल दो और नीचे से बच्चों को उसमें शामिल कर दो। जैसे कि अभी देखा देखा होगा आपने, लेखपाल परीक्षा में बोला जा रहा है कि पंद्रह हज़ार आपके संदिग्ध पाए गए हैं, जो संदिग्ध को बाहर कर दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ से अगर आप संदिग्ध को बाहर कर सकते हो तो यहाँ से बाहर क्यों नहीं कर सकते थे, ठीक है। मेन बात आपकी ये थी, लेकिन उन्होंने इस बात को नहीं माना है, ठीक है। तो यहाँ भी केस हार गए। अब देखिए उस समय आयोग से बोला गया एग्जाम कराओ री एग्जाम इसका, तो उस समय आयोग पर बहाना था कि ये आपका कोर्ट में फंसा हुआ मामला, इसलिए हम इसका री एग्जाम नहीं करा पा रहे हैं। फिर दोस्तों ये बच्चे गए थे आपके सुप्रीम कोर्ट में।
जहाँ पर अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट की, तो 16 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ गया था कि हाँ एग्जाम में धांधली हुई है, पेपर रद्द किया गया, सही किया गया है, इसका री एग्जाम होना चाहिए, ये आपका माना सुप्रीम कोर्ट ने। अगर 16 अगस्त को देखा जाए दोस्तों, आज आपका 25 अक्टूबर हो चुका है, यानी कि लगभग 70 दिन आपके सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को आए हुए भी हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसके एग्जाम डेट का कहीं भी कोई भी अता पता नहीं है। आपको दोस्तों एक चीज़ याद होगी, जब आपका सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था उसके 2-3 दिन बाद ही मैंने वीडियो बना के बोला था आपसे कि या तो आपको ट्विटर अभियान चलाना चाहिए एग्जाम डेट को लेकर, अगर आप चाहो जल्दी एग्जाम कराएं, यानी मैंने आपसे बोला था, यकीन हो पुराने वीडियो आप निकाल दे सकते हो कि अगर आप लोग चाहते हो कि इसी साल आपका एग्जाम हो दो हज़ार बाईस में, तो पहले आपको ट्विटर अभियान चलाना पड़ेगा, अगर उससे आपकी बात नहीं मानी जाती है तो आपको धरना प्रदर्शन देना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों होता क्या है कि आप लोग चाहते हो कि, कि कोई खाना आपके मुंह में ठूंस दे, आपको खाना ना पड़े, ठीक है, वो सिस्टम होता है आप लोगों का। उस समय किसी ने भी सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि कुछ बच्चों को मैसेज में आ रहे हैं सर पढ़ाई करने दो करने दो। अब आप खुद सोचो 70 दिन आपके उस समय से ऑलरेडी हो चुके हैं, अभी पता नहीं 2 महीने 4 महीने 6 महीने कब आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो अगर देखिए, अगर आप ईमानदारी से पढ़ाई करते हो तो 60 दिन आपके लिए पर्याप्त हैं। अगर मान लो डेली आप 7 से 8 घंटे डेली पढ़ रहे हो तो 60 दिन आपके मोर देन सफिशिएंट है आपके लिए। अगर आप 60 दिन में तैयारी नहीं कर सकते हो तो यकीन मानो फिर आप 60 साल में भी नहीं कर पाओगे, ठीक है, अगर आप 60 दिन में तैयारी नहीं कर सकते हो तो। तो दोस्तों इसके लिए बोला था, उस समय आप लोगों ने सपोर्ट नहीं किया, लेकिन अब दोस्तों आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप लोग चाहते हो जल्दी आयोग आपका एग्जाम डेट इसकी घोषित करे, तो देखिए पहला ऑप्शन तो बचता है आपका ट्विटर अभियान, ठीक है, और दूसरा बचता है धरना प्रदर्शन। लेकिन इतनी चीज़ मैं बता दूं आप कंफर्म 100% कि जो आपका एग्जाम है वो 100% आपका 2022 में आपका नहीं होने वाला है। ये चीज़ आप, ये बात आपको अच्छे से समझनी होगी। मैं पहले भी कह चुका हूँ, एक बार फिर से कह रहा हूँ आपसे कि ये बात आपको अच्छे से समझनी होगी, ठीक है। इस साल आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। तो अगर लो-, आप लोग चाहते हो कि एग्जाम आपका जल्दी जल्दी कंडक्ट करा जाए तो आपको ट्विटर अभियान चलाना पड़ेगा। इसलिए क्या करना है, आप सभी लोगों को सपोर्ट में आना है और साथ ही जितने भी आपके यूट्यूब चैनल हैं बड़े बड़े, ठीक है, उन सबसे बोलो ट्विटर अभियान चलाने के लिए, यानी कि कोई एक डेट फिक्स कर ली जाएगी और एक कोई हैशटैग आपको यूज़ किया जाएगा, तो फिर आपको बता दिया जाएगा कि आपको ट्वीट करना है। क्यों दोस्तों, जब तक देखिए आप लोग कुछ नहीं करोगे तब तक आयोग नहीं सुनेगा, ठीक है, क्योंकि उसको कोई परवाह नहीं एग्जाम की, ना तो आयोग को परवाह ना कोई सरकार को परवाह है। उसको मतलब नहीं कि 4 साल हो गए 5 साल हो गए, उसको इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखो इंडिया है, यहाँ पर जो अपना हक है वो मांगना पड़ता है। आपने देखा होगा, देखिए अगर आप किसान जो धरने पर नहीं बैठते, एक साल बैठे लगातार, उसके बाद जो कृषि कानून थे वो वापस लिए गए, अगर वो नहीं बैठते तो नहीं आपके वापस होते, ठीक है। क्योंकि जो कृषि कानून बनाए गए थे, कानून बनाए जा रहे हैं किसानों के हित के लिए, लेकिन एक भी किसान उसमें शामिल नहीं है, तो बताओ किसानों के हित के लिए कैसे हो सकता है, ठीक है। इसलिए कहना चाहता हूँ कि अगर आप लोग चाहते हो तो जल्दी से आप कमेंट करें कि कौन कौन चाहता है ट्विटर अभियान के लिए। अगर ट्विटर अभियान से काम नहीं होगा तो दोस्तों उसके बाद फिर आपके लिए एक नया तरीका है, वो है आपका धरना प्रदर्शन का।
वो देना पड़ेगा आयोग के बाहर जाके, ठीक है, उसमें आपको सपोर्ट करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों इतना मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, जो साढ़े चौदह लाख बच्चों ने पेपर फॉर्म भरा था पीडीओ का, उसमें से कम से कम एक लाख बच्चे आपके ऐसे होंगे कि जो लखनऊ के लखनऊ के कह सकते हो कि लखनऊ के पचास किलोमीटर के आसपास के एरिया में रहते होंगे। लेकिन आप लोग क्या करते हो कि आप दस बीस रुपये लगाकर आप आयोग नहीं जा सकते हो, ठीक है, इतना काम आप नहीं करते हो। तो दोस्तों देखिए, आपके लड़ने के लिए कोई दूसरा सामने आएगा नहीं, जो काम करना, जिन्होंने एग्जाम देना उन्हीं बच्चों को काम करना पड़ेगा। तो आप लोगों को सपोर्ट में आना, नीचे कमेंट करके कौन चाहते हैं टोटल वन चला जाए, और साथ ही जितना हो सके अपने दोस्त जो भी हैं आपके वीडियो की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें, ठीक है। तो thank you for watching.